दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश, मैं हूं Devesh. दोस्तों रोजाना सुबह और शाम हम आपके लिए छह महत्वपूर्ण खबरों का मजेदार एनालिसिस लेकर आते हैं, इसलिए आप हमारे चैनल मजेदार एनालिसिस को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसी क्रम में आज हम चर्चा करेंगे भैया जी, कश्मीर में एक दो नहीं चार सौ कंपनियों पर गाज गिराई है मोदी साहब ने। भाई साहब मजा आ गया। उधर अमेरिका ने भैया जी हार स्वीकार कर ली है, एक साल बाद इनके दिमाग का बल्ब जल रहा है। तो भैया जी भारत सरकार ने जो STT बढ़ाई थी उसका असली छुपा हुआ राज क्या है? विदेशी निवेशकों को कान पकड़ के भारत खींच के लेके आ रहे हैं। अफ्रीका को भारत ने कौन सा इंपॉर्टेंट सामान एक्सपोर्ट किया है? Arunachal Pradesh में भाई साहब ईसाई जो मिशनरीज हैं वो किस तरह काम करती हैं? साथ में LIC का जो भारी भरकम निवेश आने वाला है अगले वित्त वर्ष में, उसके बारे में चर्चा करेंगे। ये STT का और LIC का जो डिस्कशन है वो हमारे स्टूडेंट्स के बेहद काम का होने वाला है। हर घटनाक्रम एक से बढ़कर एक है, आनंद के साथ वीडियो देखिएगा। साथ में जल्दी ही रामनवमी और उसके बाद हनुमान प्राकट्योत्सव के उपलक्ष्य में हम 50% का जो भारी भरकम डिस्काउंट है वो दे रहे हैं आत्मनिर्भर investor futures and option course पर। इसलिए अपना पसंदीदा कोर्स ज्वाइन करने के लिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिएगा। अब दोस्तों आप देख लीजिए लोगों को मोदी साहब क्यों खटकते हैं, इसलिए भैया जी देखो चार सौ कंपनियां थी जो भैया जी अपने ऑडिट रिपोर्ट सबमिट नहीं करती थी, कुछ बताती करती नहीं थी, लेकिन भैया जी चल रही थी जमीन पे। क्यों चल रही थी भैया जी? किसके लिए टैक्स चोरी करना था? कौन से टेररिज्म को आप फंड कर रही थी? सब कैंसिल करो, भगाओ सालों को, भगाओ, हटाओ यहाँ पे, हटाओ। या तो आप जिंदा रहो या बंद हो जाओ, बीच में आप शेल कंपनियां नहीं बनाओगे। और कांग्रेस के वो क्या साहबजादे हैं, क्या कहते रहते हैं, बहुत सी शेल कंपनियां हैं अडानी के पीछे। भैया अडानी के पीछे तो तुम बहुत पड़े हो, ये चार सौ कंपनियां भैया तुमने क्यों छोड़ दी? ये चार सौ कंपनियां किसने बनाई, क्यों बनाई भाई साहब? ये भी तो सवाल है भैया जी, कोई नहीं पूछता, हवा निकल जाएगी अगर आप ये सवाल उनसे पूछ लो, भैया ये चार सौ कंपनियां कैसे बनी, पूछ लो आप जाके। इसी बीच दोस्तों STT जो है बढ़ा दी भारत सरकार ने। तो देखिए मोदी सरकार कितनी खुराप आती है भाई साहब, हम भी भैया जी सलाम ठोकते हैं भाई साहब। और आप में से जो हमारे स्टूडेंट्स हैं वो ध्यान दीजिए कि सरकार के लिए कौन इंपॉर्टेंट है। सरकार ने ये STT बढ़ाया है, किस लिए बढ़ाया है? वो इसलिए बढ़ाया है कि जो विदेशी निवेशक हैं जो अभी भारतीय माल की ट्रेडिंग दूसरे देशों के मार्केट में, सिंगापुर में उदाहरण के लिए करते हैं डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट्स के माध्यम से, अभी क्या है, उन पर लगती है कम STT, तो वो भारत में आना नहीं चाहते। लेकिन अब क्या है, अब ज्यादा STT लग गई तो आना पड़ेगा। क्यों आना पड़ेगा? क्योंकि भैया जी ये जो STT का जो टैक्स लग रहा है उनका, ये एडजस्ट हो जाएगा टोटल टैक्स में, क्योंकि उन देशों के साथ हमारी टैक्स ट्रीटी है, तो जो उन पर नेट इफेक्ट है STT बढ़ने का वो निल रहेगा। इनफैक्ट STT उनको मजबूर करेगा यहाँ आने के लिए, बहुत ज्यादा बचत हो जाएगी अगर वो भारत में ट्रेडिंग करेंगे बनस्पत बाहर ट्रेडिंग करने के। तो हमारे माल की ट्रेडिंग हमारी मंडी में हो, उसके लिए ये STT बढ़ाई है। अब रही बात कि भैया जी जो सट्टेबाज हैं, जो पंटर्स हैं, जो हाई फ्रीक्वेंसी ट्रेडिंग करते हैं, एल्गो करते हैं, भैया एल्गो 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 कर लो एल्गो कर लो एल्गो, तुम्हें कौन सी कौन सी टैक्स ट्रीटी का लाभ मिल रहा है? STT की गाज सट्टेबाजों पर पड़ी है। सट्टेबाज मर गए भैया जी। जो विदेशी निवेशक है उसका हित सिद्ध किया है भारत सरकार ने, और विदेशी निवेशक छोड़ दो, उनको तो हम मजबूर कर रहे हैं। गाजर टांग दी है आगे और पीछे से डंडा फटकार दिया है। गाजर है टैक्स ट्रीटी की और पीछे डंडा फटकारा है STT का, तो वो दौड़े हुए आएंगे अब भारत। तो सबसे बड़ा लाभ इसमें भारत का होगा, हमारे मार्केट का होगा, हम और आप जैसे जो निवेशक हैं उनका होगा। लेकिन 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 सट्टेबाज मिट गए गुरु, मिट गए। पच्चीस परसेंट ज्यादा STT दो तुम। अब यही होता है। इसी बीच भैया हमारे एक दोस्त मिल गए, वो हमसे कहते साहब हमें साहब टिप दे दो, हमें ये बता दो, वो बता दो, हमें पैसा दे दो। हमने कहा तुम फालतू की बात है हमसे मत किया करो, दिमाग खराब हो जाता है हमारा अगर आप हमसे टिप पूछो। एक काम करो, सीधा सा चार्ट महालक्ष्मी जी का व्रत है भैया जी, इक्कीस सप्ताह का पूरा कर लो। एक बार सबकी बातें छोड़ के आप तो श्री महालक्ष्मी जी की शरण में टोटल सरेंडर कर दो। भैया जी पैसा वो ही देंगी, हम कौन होते हैं टिप देने वाले? कौन है हम टिप देने वाले? हम भी उन्हीं के दरबार में मत्था टेकते हैं भैया। तो भैया जी श्री महालक्ष्मी जी का जो व्रत है उसकी लिंक हमने उनको दे दी। हमारे जो वीडियो बनते हैं उन्हीं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक होती है, हमने वही लिंक जो है कॉपी करके उनको चिपका दी। भैया जी इसको चार्ट महालक्ष्मी जी का ये व्रत है, एक्सेप्ट कीजिए, एक बार पूरा कर लोगे फिर भैया टिप लोगे नहीं, तुम दुनिया को टिप दोगे दबा के। इसी बीच भाई साहब भारत ने जो है आपको जानकारी है राइस के एक्सपोर्ट पर लगा रखा है प्रतिबंध, लेकिन भैया जी स्पेशल परमिशन दी है Gambia और Senegal के लिए। तो ट्रेडर चिल्लाने लगे, क्यों दे दिया यार, ये क्या कोई हमारा जबरदस्ती है जो हम इनको जो है राइस सप्लाई कर रहे हैं, मत दो मत दो। हमने कहा भैया जरा मैप तो देख लो, ये कितने इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक लोकेशन पे हैं।
ये हमें भैया जी मित्र देश हैं, इनकी मदद करना कोई ऑप्शन नहीं है, मैंडेटरी है भैया। दोस्त की मदद नहीं करेंगे तो किसकी मदद करेंगे बताओ आप। तो स्पेशल परमिशन देके मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने रिक्वेस्ट भेजी, तब जाके कॉमर्स मिनिस्ट्री ने राइस के शिपमेंट को रिलीज करने का आदेश दिया। हम कहते हैं भैया जी मिल बांट के खाओ। अब देख लो एक साल बाद इनके दिमाग का बल्ब जल रहा है भैया जी, सो सो के जाने कहाँ क्या उठते हैं भैया जी। हम सबको जो है इसका खामियाजा भुगतना पड़ रहा है। अब बोल रहे हैं कि साहब यूक्रेन तुम यार बात कर लो यार, तुम जो है टेरिटरी ले नहीं पाओगे जो यूक्रेन की दवा ली है रूस ने। मतलब बहुत जल्दी समझ में आ गया तुम्हें ये बात। सोचो ये विदेश मंत्री हैं अमेरिका के, कांग्रेस में बोले हैं सबके सामने कि भैया जी यूक्रेन बात कर ले तो ज्यादा अच्छा है, जमीन तो भैया जी वापस ना ले पाओगे, क्राइमिया मियामिया के छपने तो छोड़ दो, पॉसिबल ही नहीं है। चलो कोई नहीं, देर आए दुरुस्त आए। इसी बीच भाई साहब देखिए ये Arunachal Pradesh है भैया। लोग वह कहते हैं साहब हिंदू धर्म में बहुत अंधविश्वास है, हिंदू धर्म में भैया जी दकियानूसी सोच है भैया। अच्छा ऐसी बात है तो तुम्हारे धर्म में भैया जी कौन सा आधुनिक धर्म है भैया? देख लो आप, इसी तरीके से भैया जी दवाई खिला देते हैं लोगों को पहले और फिर कहते हैं देखो हमारे धर्म में आ जाओ तुम्हें बुखार नहीं आएगा। अरे तुमने पैरासीटामोल खिला दी साथ में उसको तो उसका तो बुखार उतरेगा ही उतरेगा। लेकिन धर्म परिवर्तन किया जा रहा है इस दवाइयों के आड़ में। ना सिर्फ Arunachal Pradesh में हो रहा है भैया, बल्कि ट्राइबल कम्युनिटी जहां पर भी है, वनवासी लोग, आदिवासी लोग हैं, सबको इसी तरीके से बरगलाकर हिंदू धर्म से मुंह मोड़ने के लिए मजबूर किया जा रहा है। इसलिए भाई साहब इन लोगों को तो भैया जी सफाई नहीं देना है हमें, इनका तो भैया जी आईना दिखाना है कि जे देख लो तुम्हारा असली मुंह जे है। यही पैतरे अपना के इन्होंने अमेरिका, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया से वहां के लोकल धर्मों को खत्म कर दिया भाई साहब, बिल्कुल लोकल सभ्यताओं को खत्म कर दिया भाई साहब। और अब हमें सिखाते हैं क्या बोले ह्यूमन राइट्स और मानवाधिकार तुम्हारी भैया ऐसी तैसी हो, इतने दुष्ट लोग हैं ये कि क्या कहें। अब भैया जी हमारे स्टूडेंट्स ध्यान दीजिए, दो दशमलव चार लाख करोड़ का निवेश आ रहा है भैया एलआईसी की तरफ से। ये एलआईसी का आज तक का सबसे बड़ा निवेश है मार्केट में। और ये एलआईसी का पैसा कहाँ से आ गया? जनता का पैसा है। हम तो कहते हैं आपसे, आप शेयर मार्केट में आओ चाहे ना आओ, आपका पैसा तो आ जाएगा, आपका पैसा तो आना ही है मार्केट में। कहाँ डालते हो पैसा? ईपीएफ में डालते हो आ जाएगा, एनपीएस में डालते हो आ जाएगा, एफडी में डालते हो घूम के आएगा, सब जगह से आना।
जाइए, आप कहाँ जाएंगे, ये नजर लौट के आएगी आएगी। गाना सुना है मजरूह सुल्तानपुरी साहब का, वही चीज है भैया, पैसा मार्केट छोड़ के नहीं भगता, आना उसको लौट के महालक्ष्मी जी की शरण में ही है। तो पॉइंट क्या है? पॉइंट ये है भैया जी कि मार्केट को ऊपर ले जाने का ठेका ले रखा है सब लोगों ने। अपन को क्या करना है? अपन को भैया जी ये ऐसे मार्केट जाएगा ऊपर, ऐसे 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 जाएगा मार्केट, तो अपन को डिप खरीदना है, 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 बस। जी एफडी म्यूचुअल फंड वाले ले जाएंगे मार्केट को ऊपर, इनका ठेका है भैया, ठेका ले रखे हैं ये म्यूचुअल फंड वाले, महीने की एसआईपी कटवा रहे, ये ईपीएफ, पीपीएफ, एनपीएस, एफडी वाले जिनने ठेका ले रखा है। अपन चयन करो भैया जी, हर डिप, हर डिप रोने धोने का नहीं है, मुस्कुराने का मौका है। अच्छा माल सस्ते दाम पर खरीदने का मौका है। आप खरीदो ना खरीदो, हम खरीदे ना खरीदे, देख लो आप। LIC भैया वित्त वर्ष चालू नहीं हुआ है और ढाई लाख करोड़ रुपये धरे में बैठे हैं भैया जी। निवेश का मौका दिखा दो, पैसा डालना है मार्केट में, तो जिनके पास पैसा है ना जी ले जाएंगे ऊपर। अपन को स्ट्रेटजिकली आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजी और बाजीराव की वेल्थ क्रिएशन स्ट्रेटजी अपनाइए भाई साहब। पैसा नहीं बने हो ही नहीं सकता। महालक्ष्मी जी की शरण में बैठे हो, कहां जाएगा पैसा आपसे बच के। अब दोस्तों रामनवमी और हनुमान प्राकट्योत्सव के दो महान उत्सव आ रहे हैं, इसलिए उनके उपलक्ष्य में पचास परसेंट तक का भारी भरकम डिस्काउंट दे रहे हैं आत्मनिर्भर इन्वेस्टर कोर्स पर, फ्यूचर्स एंड ऑप्शन कोर्स पर। तो अभी तो यदि आप शेयर मार्केट में शुरुआत कर रहे हैं तो आप इन्वेस्टर कोर्स पर फोकस कीजिए। यदि आप शेयर मार्केट में आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजी के माध्यम से हर गिरावट और जब मार्केट वहीं का वहीं रहे उस दौरान भी पैसा कमाना चाहते हैं तो आप आत्मनिर्भर ऑप्शन कोर्स पर विचार कीजिए, फ्यूचर्स कोर्स पर विचार कीजिए। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, क्लिक करके अपना पसंदीदा कोर्स ज्वाइन कर लीजिए। व्हाट्सएप ओपन होगा, वहां आपने कोड देना है, बिना कोड के तो भैया डिस्काउंट ना दे पाएंगे। कोड है जय हो श्री चार्ट महालक्ष्मी जी की। कोड देंगे, डिस्काउंट अपने आप एप्लीकेबल हो जाएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।